हेलो दोस्तों, आज सॉफ्ट पेस्टल का यूज करते हुए एक सुंदर सा drawing बनाने जा रहा हूँ। इस drawing में एक स्ट्रीट लाइट एवं तार पर दो चिड़िया आपस में गुटरगूं कर रही हैं और drawing के साथ एक सुंदर सी कहानी भी सुनाऊँगा, तो drawing के साथ साथ कहानी का भी इंजॉय लीजिए। आज जो कहानी सुनाने जा रहा हूँ वह विष्णु शर्मा द्वारा रचित पंचतंत्र की कहानी का एक हिस्सा है। इस कहानी का नाम है पक्षियों का राजा। एक बार जंगल के पक्षियों ने एक नया राजा चुनने के लिए सभा बुलाई। एक पक्षी बोला, गरुड़ तो भगवान विष्णु की सेवा में दिन रात व्यस्त रहता है, हमें आपस में ही नया राजा चुनना होगा। सभी इस प्रस्ताव को मान गए। काफ़ी सलाह मशवरे के बाद सभी इस फैसले पर पहुँचे कि उल्लू को नया राजा बनाना चाहिए। उल्लू रात में सभी प्रकार देख सकता है तो वह सभी को सुरक्षित रखेगा। तभी वहाँ कौवा आया और सबसे सभा बैठने का कारण पूछा। पक्षियों ने उसे पूरी बात बताई और उल्लू को अपना राजा बनाने का फैसला बताया। इस पर कौवा बोला, पर तुम लोगों ने राजा के लिए उल्लू को क्यों चुना? वह दिन में अंधा होता है। वह देखने में कितना बदसूरत है। वह दूसरे पक्षियों का शिकार भी करता है। इससे तो बेहतर होगा कि तुम मोर या हंस को राजा बना देते। पक्षियों को उसका तर्क पसंद आया। उन लोगों ने उल्लू को राजा बनाने का फैसला स्थगित कर दिया। सभा के ही एक सदस्यों ने जाकर उल्लू को सारी बात बता दी। उल्लू को कौवे की इस हरकत पर बड़ा गुस्सा आया। वह कौवे के पास गया और बोला, तुमने मेरे खिलाफ बोलकर मुझे राजा बनने से वंचित कर दिया। आज के बाद कौवा और उल्लू हमेशा हमेशा के लिए दुश्मन होंगे। कौवे को पछतावा हो रहा था, पर अब कुछ नहीं कर सकता था। तो इससे यह नैतिक शिक्षा मिलती है कि कुछ भी करने या बोलने से पहले भली भांति सोच लें। एक बार एक जंगल में एक भूखी लोमड़ी भोजन की तलाश में भटक रही थी। बेचारी थकी हारी वह एक छायादार पेड़ के नीचे जाकर रुक गई। उसने ऊपर देखा।
पेड़ पर रसीले अंगूर के गुच्छे लटक रहे थे। यह देखकर लोमड़ी के मुँह में पानी आ गया। वह अंगूर तोड़ने के लिए उछलने लगी। बहुत कोशिश करने के बाद भी वह उन रसीले अंगूरों को हासिल ना कर सकी। वह समझ गए कि सारे अंगूर बहुत ऊंचाई पर लटके हुए हैं। अतः उसने सोचा, मैं व्यर्थ ही कोशिश कर रही हूँ। देखने में यह अंगूर खट्टे लग रहे हैं। लोमड़ी चुपचाप जंगल की ओर दूसरी छोर की तरफ निकल पड़ी। तो इससे हमें यह शिक्षा मिलती है कि अक्सर लोग अपनी असफलता के लिए कोई बहाना खोज लेते हैं।